हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों SSC CPO SI 2023 total form fillup को लेकर आरटीआई लगाई गई थी, जिसका रिप्लाई आ चुका है। और थोड़ा सा शॉकिंग डाटा देखने को मिला इस बार, क्योंकि वैकेंसी भी कम थी और लेकिन जो फॉर्म फिलअप हुआ है वो कुछ ज़्यादा ही हो गया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं किस किस कैटेगरी में कितना फॉर्म फिलअप हुआ है, टोटल फॉर्म कितना फिलअप हुआ है और पिछले साल के कंपेरिजन में क्या क्या अंतर कहाँ पर देखने को मिला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, आप सभी को बार बार कहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जो भी आप सभी को इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया जाता है सारा कुछ ऑथेंटिक होता है। आप इस चीज़ को लेकर बिल्कुल बिल्कुल भी निश्चिंत रहें कि आपको कोई मिसगाइड कर रहा है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर आप सभी देख सकते हैं तो आप रिसीव डेट देख सकते हैं सोलह आठ दो हज़ार तेईस और एक्शन लिया गया सत्रह आठ दो हज़ार तेईस, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं रिप्लाई में क्या है, point one and two as per available record total completed application form received in sub inspector Delhi police and central armed police forces examination 2023 is आठ लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ दो, ठीक है। टोटल फॉर्म फिलअप है आठ लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ दो। अगर पिछले साल के कंपैरिजन में अगर मैं बात करूं तो पिछले साल फॉर्म फिलअप किए गए थे सात लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ तीस फॉर्म फिलअप किए गए थे। और पिछली बार वैकेंसी जो आपको थी वो चार लाख चार हज़ार तीन सौ यानी कि तिरालीस सौ वैकेंसी थी। और जबकि इस बार की वैकेंसी आप सभी जान ही रहे हैं कि सोलह सौ या फिर पंद्रह सौ के आसपास वैकेंसी देखने को मिली है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैटेगरी वाइज। कैटेगरी में वाइज अगर एससी कैटेगरी में बात करें तो दो लाख आठ हज़ार चार सौ छाछठ फॉर्म फिलअप किए गए हैं और एसटी में एक लाख तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे फॉर्म फिलअप किए गए हैं। ओबीसी में तीन लाख चार हज़ार सात सौ इकसठ फॉर्म फिलअप किए गए हैं और ईडब्ल्यूएस में तिरसठ हज़ार एक सौ तिरसठ फॉर्म फिलअप हुए हैं और यूआर कैटेगरी में एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तेरह फॉर्म फिलअप किए गए हैं। वहीं एक्स सर्विसमैन की बात करें तो इंक्लूड किया गया है इसमें ही, ठीक है, दस हज़ार एक सौ चौंतीस, ठीक है, फॉर्म फिलअप हैं। अगर मैं पिछले साल के कंपैरिजन में बात करूं तो देखिए पिछले साल में मैं अगर बात करूं तो टोटल फॉर्म फिलअप ही हुए थे सात लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ तीस, ठीक है। और अगर यूआर कैटेगरी में बात करें तो एक लाख सैंतीस हज़ार वहाँ पे भी फॉर्म फिलअप किए गए थे, एक लाख सैंतीस हज़ार छः सौ इकसठ फॉर्म थे और यहाँ पे एक लाख सैंतीस हज़ार दो सौ तेरह, यानी कि पिछले बार से कम फॉर्म फिलअप हुआ है यूआर कैटेगरी में, थोड़ा सा ही, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कम देखने को मिला है। उसके बाद ईडब्ल्यूएस में बात कर लें, ईडब्ल्यूएस में पिछली बार फॉर्म फिलअप किए गए थे पचपन हज़ार छः सौ छः फॉर्म फिलअप किए गए थे, जबकि इस बार फॉर्म फिलअप किया गया तिरसठ हज़ार एक सौ तिरसठ, ठीक है। तो ई डब्ल्यू एस में इस बार फाइट करने को अच्छा खासा देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर बात करें ओ बी सी कैटेगरी में, तो ओ बी सी कैटेगरी में पिछली बार जो फॉर्म फिलअप हुए थे दो लाख तिरासी हज़ार पाँच सौ तीन फॉर्म फिलअप हुए थे, दो लाख तिरासी हज़ार पाँच सौ तीन फॉर्म, और जबकि इस बार फॉर्म फिलअप कितना हुआ है तीन लाख चार हज़ार सात सौ इकसठ फॉर्म फिलअप हुआ है, ठीक है। वहीं अगर एससी कैटेगरी में बात करूं तो एससी कैटेगरी में पिछली बार एक लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ उनतीस फॉर्म फिलअप हुए थे, एक लाख चौहत्तर हज़ार चार सौ उनतीस, जबकि आप सब यहाँ पे देख रहे होंगे दो लाख आठ हज़ार चार सौ छियासठ फॉर्म फिलअप हुआ है। और अगर एसटी कैटेगरी में बात करूँ तो पिछली बार जो एसटी कैटेगरी में बात हुई फॉर्म फिलअप हुआ था एक लाख एक सौ इकतीस फॉर्म हुए थे, ठीक है, एक लाख एक सौ इकतीस फॉर्म, जबकि इस बार कितना हुआ है एक लाख तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। वहीं अगर जो आप एक्स सर्विसमैन की बात कर रहे हैं तो एक्स सर्विसमैन में पिछली बार जो हुआ था एक ग्यारह हज़ार चार सौ छियानवे, ठीक है, ग्यारह हज़ार चार चार सौ छियानवे पोस्ट थी, जबकि इस बार कितना है दस हज़ार एक सौ चौंतीस, ठीक है। तो टोटल मैंने आप सभी को बता दिया कैटेगरी वाइज कितना फॉर्म फिलअप था, ठीक है। सारी कैटेगरी में इंक्रीमेंट देखने को मिला है, जबकि यूआर कैटेगरी में थोड़ा सा डिक्रीज देखने को मिला है, थोड़ा सा ही लेकिन मिला है। और अगर टोटल फॉर्म फिलअप में बात कर लूँ तो टोटल सात छिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर फॉर्म जो है इस बार ज़्यादा फिलअप किया गया है। कितना? छिहत्तर हज़ार दो सौ बहत्तर हज़ार फॉर्म इस बार ज़्यादा फिलअप हुआ है, क्योंकि पिछली बार आप सभी इस बार का देख रहे हैं आठ लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ दो और पिछली बार कितने थे सात लाख इक्यावन हज़ार तीन सौ तीस, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी चीज़ों को समझ चुके होंगे। तो इसको इतना डिटेल में बताने की बस आवश्यकता बस इतनी थी कि आप सभी इस चीज़ को देख पाएँ कि अभी जैसे कि आपने देखा कि कल जो है सी पी ओ एस I का रिजल्ट आया है 2022 का फाइनल रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। तो इस बार आप सभी लग जाइए अच्छे तरीके से। हालांकि अभी जो वैकेंसी है वो टेंटेटिव है, इंक्रीमेंट भी हो सकती है क्योंकि चुनावी सीजन चल रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अपडेट के साथ। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों पूरे तरीके से लग जाइए क्योंकि अगले महीने में तो एम टी एस का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रहा है सितंबर में, अक्टूबर में आपका सी पी ओ एस I का एग्जामिनेशन है, तो जी जान से लग जाइए और अच्छे तरीके से इस बार फाइट करिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, थैंक यू।